हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों ने लास्ट वाला वीडियो देखा होगा रिलेटिव वेलोसिटी वाला, जिसमें हम लोगों ने रिलेटिव पोजीशन, Relative Velocity और रिलेटिव एक्सेलरेशन के बेसिक फंडामेंटल्स डिस्कस किए थे और मैंने बताए थे क्या क्या चीज़ें। नंबर वन, मोशन रिलेटिव का मतलब क्या है। तो यहाँ पे देखिए, रिलेटिव मोशन तो हमेशा ही होता है, तो यहाँ पे एब्सोल्यूट का मतलब ये है कि ग्राउंड बेस्ड ऑब्जर्वर देख रहा है और रिलेटिव का मतलब ये है कि कोई मूविंग ऑब्जर्वर देख रहा है। वैसे तो हर मोशन ही रिलेटिव होता है, बट स्टिल मैं बोल रहा हूँ कि अगर कोई अर्थ या अर्थ के रिस्पेक्ट में स्टेशनरी ऑब्जर्वर देखे तो उसको absolute velocity, absolute position, absolute acceleration बोलेंगे, एब्सोल्यूट मोशन बोलेंगे। और अगर कोई मूविंग ऑब्जर्वर देखे तो हम उसको रिलेटिव मोशन बोलेंगे। तो हम लोगों ने relative position, relative velocity, relative acceleration सीखा था। फिर बोला था कि ऑब्जर्वर हमेशा अपने आप को ओरिजिन पे रखता है, रेस्ट में देखता है, और रेस्ट में देखता है तो वेलोसिटी एक्सेलरेशन ऑब्वियसली दोनों जीरो देखेगा। रिलेटिव वेलोसिटी का जनरल फॉर्मूला बताया था, velocity of object with respect to observer is velocity of object minus velocity of observer vector sense में। फॉर वन डी हम लोग स्केलर सेंस में यूज कर सकते हैं, एक ही डायरेक्शन में जाने वाले के लिए v one minus v two, opposite direction में चलने वाले ऑब्जेक्ट के लिए v one plus v two लगा सकते हैं। और एक, एक और हम लोगों ने कॉन्सेप्ट की थी कि velocity of A with respect to B is minus of velocity of B with respect to A. दो ऑब्जेक्ट को एक दूसरे को हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में देखेंगे अगर रिलेटिवली सेंस में बात की जाए तो। तो इसमें हम लोग क्वेश्चन करते हैं, एक, एक पहला केस करते हैं जहां पे ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल रहे हैं। तो दो ऑब्जेक्ट हैं ए और बी, एक लाइन में चल रहे हैं। जो बी वाला है वो 40 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है, ए वाला 60 से उसके पीछे आ रहा है। दोनों के बीच में कुछ गैप है 100 किलोमीटर का, और ये सब वेलोसिटीज किलोमीटर पर आवर में है। और हमको बताना है कि कितनी देर में ये इसको कैच कर लेगा। तो एक तो तरीका हो सकता है इस क्वेश्चन को करने का ग्राउंड के फ्रेम में। देखिए, हर क्वेश्चन जो रिलेटिव वेलोसिटी का होता है वो ग्राउंड के फ्रेम में किया जा सकता है। तो ऐसा कोई रिलेटिव वेलोसिटी का कोई क्वेश्चन है ही नहीं। जितने भी क्वेश्चन है रिलेटिव वेलोसिटी के, आपको ये याद रखना है कि वो ग्राउंड के फ्रेम से भी हो जाएंगे। तो अगर किसी को रिलेटिव वेलोसिटी समझ नहीं आता तो परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बी वाले को हमने अर्थ के फ्रेम में करने जा रहे हैं क्वेश्चन। बी वाला मान लेते हैं कि बी वाला वैसे भी कम चल रहा है, ए वाला 60 चल रहा है, फास्टर है तो कभी कभी तो कैच कर ही लेगा। तो मान लेते हैं कि ए वाला बी को टी टाइम में कैच कर लेता है। तो बी टाइम, बी वाले ने उस टी टाइम में कितनी डिस्टेंस चल ली, 40 into two, speed into time, distance is equal to speed into time. A वाले ने उतनी, उतने ही टाइम में कितनी डिस्टेंस चल ली, 60 इंटू टी। तो अब देखिए, अगर कैच कर लिया है तो जिस मोमेंट पे कैच करेगा ए और बी एक ही पोजीशन पे होंगे। देखिए डैश बी डैश मैंने एक ही जगह पे दिखाया है। तो 60 टी 40 टी से ज्यादा है, कितना ज्यादा है, तो ए और बी के बीच में जो गैप था 1000 का वो कवर हो गया। तो ग्राउंड के फ्रेम में इक्वेशन क्या बनेगी, 60 T is equal to 40 T plus ये जो गैप था, ये गैप मैंने 1000 किलोमीटर बोल रहा था, सॉरी मैं रीड नहीं कर पा रहा था अपनी <laughs> बोर्ड की राइटिंग को, ये 100 kilometre, 60 T is equal to 40 T plus 100, uh, 60 T is equal to 40 T plus 100 इधर ले आए तो ये बन जाएगा 20 T is equal to 100, T is equal to 100 upon 20, यानी कि 5 आवर्स, 5 आवर्स में इसको कैच कर लेगा। अच्छा, इसको रिलेटिव वेलोसिटी से कैसे करते हैं, तो रिलेटिव वेलोसिटी से करने का आसान तरीका, रिलेटिव वेलोसिटी के जब भी क्वेश्चन करने हो तो जो मैं तरीका बताने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुन लीजिए, यही करना है आपको।
आपको एक को ऑब्जर्वर सेट करना है, दूसरे को ऑब्जेक्ट सेट करना है। बी को मैंने ऑब्जर्वर सेट कर लिया, बी देख रहा है। बी में आप ऐसे समझ लीजिए जो आगे कार जा रही थी उसका ड्राइवर जो है वो ऑब्जर्वर है, वो देख रहा है। तो ऑब्जर्वर अपने आप को तो अपने फ्रेम में रेस्ट में देखेगा, तो मैंने बी की वेलोसिटी लिख ली जीरो। ये ऑब्वियसली एक्चुअल वेलोसिटी नहीं है, एक्चुअल वाली जो एब्सोल्यूट वेलोसिटी वो फोर्टी थी, बट ये रिलेटिव वेलोसिटी है खुद की खुद के फ्रेम में, तो जीरो हो गई। अब बी वाला ए को अपनी तरफ आते हुए देख रहा है, कितने से देखेगा? तो V A B, velocity of A with respect to B, that is V A minus V B. तो वी ए कितने था? सिक्सटी, वी बी कितना था? फोर्टी, सिक्सटी में से फोर्टी गए तो ट्वेंटी। बी वाला ए को ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से अपनी तरफ देख रहा है। अच्छा, बी वाला वेलोसिटी हमने जीरो मान ली, रिलेटिव वेलोसिटी उसकी, तो बी वाला, बी वाला जो है वो ऑब्जेक्ट वो सड़क पर रखे हुए स्टोन की तरह हो गया है, स्टेशनरी, बिल्कुल फिक्स्ड। तो बी वाले को आप मान लो कि सड़क पर रखा हुआ स्टोन है और ए वाला उसको ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से चला आ रहा है और उसको हंड्रेड किलोमीटर का गैप कवर करना है, तो कितना टाइम लगेगा? तो टाइम लगेगा distance upon speed, hundred upon twenty, hundred upon twenty कितना? फाइव। अब देखिए यही आंसर जो ग्राउंड के फ्रेम में हम लोगों ने निकाला था वही हम लोगों ने रिलेटिव वेलोसिटी से भी निकाल लिया। ज्यादा इजियर और समझने में भी ज्यादा इजी लग रहा है कि बी वाला अपने फ्रेम में क्या दे रहा है, देख रहा है कि वो तो रुका है और ए वाला उसको ट्वेंटी से लगातार अप्रोच कर रहा है, सिक्सटी माइनस फोर्टी ट्वेंटी। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन एक बहुत फेमस क्वेश्चन है कि बी एक ऑब्जेक्ट है जो कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, ए एक ऑब्जेक्ट है जो उसको एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी we से कैच कर रहा है, मतलब यहाँ पे ऑब्जेक्ट एक्सेलरेटेड भी है। पिछले क्वेश्चन में दोनों ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी थे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट एक्सेलरेटेड है। इस क्वेश्चन को अलग-अलग बुक में अलग-अलग तरीके से पूछा गया है। जैसे एक क्वेश्चन ये, अ, फिटजी के, ब्रिजोनेंस के, आकाश के, एलन के सारे मॉड्यूल्स में एक क्वेश्चन है कि एक HC Verma में भी एक क्वेश्चन, शायद ये HC Verma से ही उन लोगों ने कॉपी किया होगा कि, अ, क्वेश्चन ये है कि एक पुलिसमैन थीफ को देख रहा है कैच करने के लिए, तो पुलिसमैन लगातार यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चले आ रहा है, मस्ती से उसको पकड़ेगा तो ठीक है, नहीं पकड़ा पाएगा चोर को तो फिर कोई बात नहीं, पहले तो उसकी आ ही रही है। <laughs> तो पुलिसमैन थीफ को देखते ही वी वेलोसिटी से चल रहा है और वी वेलोसिटी से ही चलता रहा, उसने अपनी वेलोसिटी नहीं बदली, बाइक से चलता हुआ आ रहा है। आगे जो थीफ था यानी कि बी था, जैसे ही उसने देखा कि पुलिस वाला उसकी तरफ आ रहा है, टी इज इक्वल टू जीरो पे वो रेस्ट में था, वो पान की दुकान पे खड़े होके अपना सिगरेट, अ, पी रहा था, मसाला खा रहा था। जैसे उसने देखा कि एक <laughs> पुलिस वाले की कार उसके पीछे आ रही है, बाइक उसके पीछे आ रही है, तो तुरंत वो एक एक्सेलरेशन से दौड़ने लगा, ए एक्सेलरेशन से दौड़ने लगा। तो वी जो पुलिस वाले की वेलोसिटी और जो थीफ का एक्सेलरेशन है ए, वो दे रखा है, और ये दे रखा है कि पुलिस वाले और थीफ के बीच में डी डिस्टेंस है। तो क्वेश्चन ये है कि what should be the minimum velocity V of police so that he is able to catch the thief. Police वाला चोर को पकड़ पाए तो इसके लिए मिनिमम वेलोसिटी पुलिस वाले की कितनी होनी चाहिए, वी मिनिमम कितना हो। ये HC Verma का एग्जैक्ट क्वेश्चन है।
इसको हम लोग रिलेटिव वेलोसिटी से करते हैं, बहुत ईजिली हो जाएगा। देखिए थीफ के फ्रेम में गए, अच्छा यहाँ पे मैंने बस लिखी हुई, मैंने बोला ना कि इस क्वेश्चन को अलग-अलग जगह से अलग-अलग तरीके से पूछा गया। इसी का एक क्वेश्चन का एक और वर्जन बता देता हूँ, फिर इस पे आते हैं। इस क्वेश्चन का एक और वर्जन, मतलब बिल्कुल सारी सब कुछ वही है बट वर्जन अलग है। वर्जन उसमें ये है कि एक पैसेंजर है वो बस को कैच करना चाहता है। शायद मैंने यही जब मैं क्लास में कराया था तो मैंने ये एग्जाम्पल लिया था, Passenger Bus को कैच करना चाहता है। पैसेंजर जब बस को कैच करना चाहता है तो बस वाला जो बस जो है वो रेस्ट में है, पैसेंजर बस की तरफ दौड़ता हुआ आ रहा है वी वेलोसिटी से, वी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से दौड़ता हुआ आ रहा है बस की तरफ। T is equal to zero पे बस खड़ी हुई थी, लेकिन जैसे ही पैसेंजर ने दौड़ना स्टार्ट किया तो बस जो है वो उस मोमेंट पे बस भी स्टार्ट हो गई और ए एक्सेलरेशन से चलने लगी। तो अब क्वेश्चन ये है कि दोनों के बीच में जो पैसेंजर और बस उनके बीच में डिस्टेंस अगर डी है तो जो पैसेंजर है उसकी मिनिमम वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए प्रोवाइडेड की यूनिफॉर्म हो, कि वो बस वाले को कैच कर पाए, और बस वाले का एक्सेलरेशन हम लोग यूनिफॉर्म मान के चल रहे हैं। तो देखिए चाहे पुलिसमैन थीफ वाला क्वेश्चन हो, चाहे Passenger Bus वाला क्वेश्चन हो, चाहे आपको ऐसे दो पार्टिकल बना के ये बता के ये क्वेश्चन करवा दिया जाए, लेकिन आपको समझना है कि करना क्या है। करना ये है कि आपको जो आगे वाला ऑब्जेक्ट है उसको ऑब्जर्वर ले लेना है, और आगे वाले से समझने में ईजी होता है बस, और कोई वो नहीं है। तो मैंने बस को या जो थीफ था उसको मान लिया ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर को अपने फ्रेम में वेलोसिटी कितनी होती है, जीरो। ऑब्जर्वर के अपने फ्रेम में वेलोसिटी भी जीरो, एक्सेलरेशन भी जीरो है, तो मैंने वेलोसिटी भी जीरो, एक्सेलरेशन जीरो दोनों लिख लिया। अब जो पुलिस वाला है या जो पैसेंजर है जो कैच करने आ रहा है उसकी वेलोसिटी भी है, वो पुलिस वाला बस की तरफ चला आ रहा है, पुलिस वाला थीफ की तरफ चला आ रहा है, Passenger Bus की तरफ चला आ रहा है, तो अब हमें उसकी रिलेटिव वेलोसिटी यूज करनी पड़ेगी। तो क्या करेंगे, velocity of A with respect to B is V A minus V B. तो जो इनिशियल वेलोसिटी थी वो वी और जीरो थी, तो वी में से जीरो गए तो वी आया। लेकिन अब यहाँ पे हमें एक्सेलरेशन भी लेना पड़ेगा। भाई हमने आगे वाले को जो भी था बस था या फिर हमने थीफ था उसको रेस्ट में मान लिया है, तो इस बी के फ्रेम में ए का acceleration, acceleration of A with respect to B. तो देखिए ए में भले ही कोई एक्सेलरेशन नहीं था ग्राउंड के फ्रेम में, एक्सेलरेशन ऑफ ए जीरो था, पर बी में तो एक्सेलरेशन था ना, तो वो तो दिखाना पड़ेगा। तो acceleration of A with respect to B is zero minus B का एक्सेलरेशन। बी का एक्सेलरेशन कितना था, ए, तो जीरो माइनस ए ये हो गया माइनस ए। माइनस ए का मतलब क्योंकि वन डायमेंशनल मोशन में पॉजिटिव नेगेटिव डायरेक्शन बताते हैं, तो माइनस ए का मतलब अपोजिट डायरेक्शन में। तो हो क्या रहा है कि जो बस या थीफ है वो खुद को तो रेस्ट में देख रहा है और ए को आते हुए भी देख रहा है, बट एक्सेलरेटेड नहीं रिटार्डेड मैनर में आते हुए देख रहा है। हो क्या रहा है कि खुद स्पीडली ये आगे भाग रहा है, तो जो पीछे वाला उसकी तरफ आ रहा है तो वो उसको रिटार्डेड मैनर में आते हुए देख रहा है। तो देखिए पीछे वाले की वेलोसिटी तो पॉजिटिव है बट एक्सेलरेशन नेगेटिव है, और बस वाला तो खैर रुका ही हुआ है, डी डिस्टेंस में कैच करना है। तो देखिए होता क्या कि जब कुछ रिटार्डेड होती है तो वो रुकने लगती है, स्लो डाउन होने लगती है, और रुकते रुकते जिस मोमेंट वो कंप्लीट रुक जाएगा तो उसके बाद तो वो आगे नहीं जा पाएगा, पीछे जरूर चला जाए। तो जहां पे रुक जाएगा अगर वो डिस्टेंस डी से कम हुई, जिसको स्टॉपिंग डिस्टेंस बोलते हैं, अगर वो डी जो इनके बीच में गैप था कम था तो कभी पहुंच ही नहीं पाएगा। तो ये पकड़ने के लिए पैसेंजर को, बस को या पुलिस वाले को, थीफ को पकड़ने के लिए इसकी जो एक स्टॉपिंग डिस्टेंस हो वो डी से बड़ी होनी चाहिए। तो स्टॉपिंग डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, U square by two A, आपको बताया था यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन में। तो d is equal to V square by two A कर दीजिए, v square two A D कर दीजिए, वी आ गया अंडर रूट टी ए डी। ये जस्ट कैच करने की कंडीशन है। अगर कंफर्टेबली कैच करना है या जस्ट कैच करने की कंडीशन को भी ले लें तो हमारी मिनिमम वेलोसिटी होनी चाहिए अंडर रूट टी ए डी और इन जनरल होना चाहिए v greater than equal to under root T A D. यही हमारा पुलिसमैन थीफ वाले क्वेश्चन का आंसर है, v must be greater than equal to under root two A D. तो हमेशा याद रखिए रिलेटिव वेलोसिटी के क्वेश्चन करते वक्त एक को ऑब्जर्वर मान लीजिए और दूसरे को।